Hello B.Sc 1st year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B.Sc 1st year Botany के फर्स्ट सेमेस्टर में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी। दोस्तों इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूं जो कि आपके एग्जाम पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Albugo Fungi का पार्ट टू। पार्ट वन के अंदर हमने डिस्कस किया था Albugo Fungi के क्लासिफिकेशन के बारे में, जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में, कैसे फंजाई जो होता है वो होस्ट के अंदर एंटर करता है उसके बारे में हमने डिस्कस किया, और फाइनली हमने कवर किया Albugo Fungi के माइसीलियम की स्ट्रक्चर के बारे में। पार्ट टू के अंदर हम कवर करेंगे इसके रिप्रोडक्शन के बारे में। Albugo Fungi के अंदर जो रिप्रोडक्शन होता है वो दो मेथड से होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Albugo Fungi के एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। स्टूडेंट एग्जाम पेपर में आपसे लॉन्ग क्वेश्चन में किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। एग्जाम पेपर में आपसे इसका माइसीलियम का स्ट्रक्चर पूछा जा सकता है और इसके रिप्रोडक्शन पूछा जा सकता है। कई बार आपसे डायरेक्ट रिप्रोडक्शन ही पूछा जाता है, Albugo Fungi में एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को एक्सप्लेन कीजिए। कई बार सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही पूछा जाता है और कई बार स्ट्रक्चर क्लासिफिकेशन के साथ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पूछा जाता है। तो किसी भी तरीके से क्वेश्चन बनाया जा सकता है। अगर आपका एल्ब्यूगो से रिलेटेड सभी इसके कंसेप्ट क्लियर होंगे तो आप लोग किसी भी तरह के क्वेश्चंस के लिए तैयार रहेंगे। चलिए डिस्कस करते हैं Albugo Fungi के अंदर सबसे पहले एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। तो Albugo Fungi में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जूस्पोर या कोनिडियोफोर के द्वारा होता है। इस प्रकार के रिप्रोडक्शन के समय होस्ट एपिडर्मिस के नीचे बहुत सारे फंगल हाइपी एकत्रित हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं तथा शीघ्र ही जो फंजाई की कम्युनिटी है, जो फंगल हाइपी में विशेष प्रकार के मोटी भित्ति वाले यानी कि थिक वाल वाले क्लब शेप्ड छोटे कवच यानी हाइपी निकलते हैं, जिन्हें कहा जाता है स्पोरेंजियोफोर। अब ये जो स्पोरेंजियोफोर है इन्हें कोनिडियोफोर भी कहा जाता है। कोनिडियोफोर्स इसलिए कहते हैं क्योंकि इन्हीं के ऊपर कोनिडिया बनते हैं। अब ये जो स्पोरेंजियोस्पोर है इसका ऊपरी जो सिरा होता है वो पतली यानी कि थिन तथा निचले जो सिरा होता है वो मोटा यानी कि थिक भित्तियुक्त होता है, यानी कि थिक वाल वाला होता है तथा इसके प्रत्येक स्पोरेंजियोफोर में प्रोटोप्लाज्म व लगभग बारह न्यूक्लियाई पाए जाते हैं। स्पोरेंजियोस्पोर का जो ऊपरी भाग होता है, पतली भित्ति वाला भाग, वो फूला रहता है। फूला यानी कि उसमें स्वेलिंग आ जाती है और तथा फिर उसमें सिरे पर कॉन्स्ट्रिक्शन होता है, जिससे कि एक बीजाणुधानी यानी कि स्पोरेंजियम या कोनिडियोस्पोरेंजियम बन जाती है, जिसमें पाँच से आठ न्यूक्लियाई होते हैं। इसी प्रकार बार बार कॉन्स्ट्रिक्शन के द्वारा स्पोरेंजियम जो होती है वो बेसिपिटल चेन्स में बन जाती हैं, अर्थात इसमें जो है स्पोरेंजियम चेन के सिरे और सबसे छोटी स्पोरेंजियम श्रृंखला यानी कि चेन के आधार पर स्थित रहती है। प्राय प्रति दो स्पोरेंजियम या कोनिडियम के बीच एक जिलेटिनियस पैड बनते हैं तथा इन्हीं के द्वारा यहीं से बीजाणुधानियां एक दूसरे से अलग होती हैं।
स्पोरेंजियम तथा कोनिडियम के लगातार उत्पादन एवं वृद्धि के कारण होस्ट की एपिडर्मिस पर दबाव पड़ता है, जिसके कारण यह पहले उभरती है तथा बाद में फट जाती है, जिससे कोनिडियम हवा में बिखर जाते हैं तथा इन्हीं कोनिडियम के कारण लीफ पर व्हाइट पोस्ट्यूल्स आपको दिखाई देते हैं। ये है एल्ब्यूगो के अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का डायग्राम, जिसे आप लोग एग्जाम पेपर में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अगर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के साथ, तो ये डायग्राम आप लोग डेफिनेटली बनाएंगे। इस डायग्राम को आप लोग कलरफुल पेन से बना सकते हैं, लेकिन रेड पेन का आप लोग यूज़ नहीं करेंगे। आप लोग थ्योरी में सबसे पहले नोट डाउन कीजिए, उसके बाद मैं आपको डायग्राम की मदद से भी समझाता हूँ। प्रत्येक कोनिडियम जो होते हैं वो आकार में गोल होते हैं, स्फेरिकल होते हैं, थिन वाल होते हैं तथा इसके अंदर न्यूक्लियाई प्रेजेंट रहता है और साइटोप्लाज्म भी प्रेजेंट रहता है। साइटोप्लाज्म के साथ साथ फूड मटेरियल भी इसके अंदर प्रेजेंट रहता है। ये कोनिडियम हाई टेम्परेचर व अनफेवरेबल पीरियड्स में डायरेक्टली जर्म ट्यूब द्वारा जर्मिनेट होकर के होस्ट प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं। जर्म ट्यूब जो होती है वो स्टोमेटा द्वारा प्रवेश करके होस्ट टिश्यू में माइसीलियम का निर्माण करते हैं। वायुमंडल में यानी एटमॉस्फेयर पर नमी, पानी की उपस्थिति तथा फेवरेबल कंडीशन में यानी जब फेवरेबल पीरियड्स आता है तो उस समय कोनिडियोस्पोरेंजियम में जूस्पोरेंजियम की भांति कार्य करता है। ये जो कोनिडियोस्पोरेंजियम होता है ये जूस्पोरेंजियम की तरह काम करता है और मल्टी न्यूक्लिएट प्रोटोप्लाज्म में विभाजित हो जाता है। बहुत से बाईफ्लैजिलेट तथा किडनी शेप्ड यूनिन्यूक्लिएट स्ट्रक्चर बनाती हैं, जिन्हें कहा जाता है जूस्पोर्स। कोनिडियम की जो वाल होती है वो टूट जाती है तथा जूस्पोर्स ड्यू तथा पानी में तैरने लगते हैं। कुछ समय पश्चात ये इंसिस्टमेंट की क्रिया के द्वारा गोल आकार हो जाते हैं तथा जब होस्ट पर ये गिरते हैं तो उस समय जर्म ट्यूब द्वारा जर्मिनेट होकर के स्टोमेटा व होस्ट प्लांट के द्वारा एक नया माइसीलियम बनाते हैं। तो इस प्रकार से हमने देखा यहाँ पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जिसका डायग्राम आप लोग यहाँ पर देखेंगे। इस डायग्राम में रिप्रेजेंट किया गया है, यह लीफ, इस लीफ पर आपको व्हाइट पोस्ट्यूल्स दिखाई दे रहे होंगे। यह है इसका सिनोसिटिक माइसीलियम। इसी माइसीलियम का जो पार्ट है वो धीरे धीरे कोनिडियोफोर बनाता है, जैसा कि आप देखेंगे ये स्वलन कोनिडियोफोर है। इसका जो ऊपरी वाला सिरा होता है ये पहले हल्का सा फूलता है, इसमें जो है स्वेलिंग आ जाती है और स्वेलिंग आने से यहाँ पर उभार सा दिखाई देता है, एक अलग आउटग्रोथ दिखाई देगा और फिर इसके बाद इस ग्राउंड आउटग्रोथ के अंदर कुछ न्यूक्लियाई चले जाते हैं। जाने के बाद यहाँ पर बन जाता है कॉन्स्ट्रिक्शन। जैसे इसमें कॉन्स्ट्रिक्शन होता है तब ये एक सेपरेट हो जाती है, तब ये कोनिडियम बनाता है। ठीक इसी प्रकार से एक के ऊपर एक कोनिडियम का निर्माण होता चला जाता है और ये जो है इंटरकैलरी डिस्क के द्वारा आपस में जुड़े रहते हैं। तो जैसे जैसे कोनिडियम की संख्या बढ़ती रहती है, मैंने आपको कहा था कि एपिडर्मिस पर एक प्रेशर पड़ता है, एपिडर्मिस पर एक दबाव पड़ता है, फिर उसके बाद ये जो है फ्री हो जाते हैं। ये जो कोनिडियम है ये फ्री हो जाते हैं और जूस्पोरेंजियम की तरह काम करते हैं। इस जूस्पोरेंजियम के अंदर आप लोग देखेंगे न्यूक्लियस भी प्रेजेंट रहता है, साइटोप्लाज्म भी प्रेजेंट होता है और इसी से जूस्पोर्स निकलते हैं। फेवरेबल कंडीशन में आने पर इसी से जूस्पोर्स निकलते हैं जो कि बाईफ्लैजिलेट होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब ये जो जूस्पोर्स है, जब इसको नया होस्ट मिल जाता है आफ्टर इंसिस्टमेंट, इंसिस्टमेंट के बाद जैसे ही इसको एक नया होस्ट मिलता है वहीं पर ये जेम ट्यूब बना करके उसी होस्ट के ऊपर ये जो है माइसीलियम उनका ग्रो कर जाता है और इस प्रकार से ये जो है नए प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं। तो ये हमने देखा एल्ब्यूगो के अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब हम डिस्कस करते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। हेडिंग डाल लीजिए student, sexual reproduction in Albugo fungi. Albugo fungi में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से रिलेटेड एग्जाम पेपर में आपसे लॉन्ग क्वेश्चन यदि पूछा जाए तो आप लोगों को सबसे पहले इंट्रोडक्शन हेडिंग डालना होगा। वहां पर आप लिखेंगे एल्ब्यूगो में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ओगेमस टाइप का होता है। इट मीन्स इसमें डेफिनिट मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स पाए जाते हैं या रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स पाए जाते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को हम बोलते हैं एंथ्रीडिया और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को हम उगोनिया बोलते हैं। तो प्राय जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो कोनिडिया बनने के पश्चात ही होता है। रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स स्टेम व पिटियोल्स आदि की जो डीपर टिश्यूज होते हैं उनके इंटरसेलुलर स्पीसीज में फंगल हाइपी पर उत्पन्न होते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको उगोनिया को डिफाइन करना होगा, जो फीमेल सेक्स ऑर्गन्स होता है उगोनिया का डेवलपमेंट कैसे होता है, सबसे पहले आप लोग उसको डिफाइन करेंगे, उसके बाद एंथ्रीडिया को आप लोग डिफाइन करेंगे एंड फाइनली फर्टिलाइजेशन को हम कवर करेंगे। उगोनिया फीमेल हाइपी के ग्लोबुलर होने से बनता है। इसमें हाइपी का सिरा फूल जाता है तथा इस फूले हुए भाग के नीचे एक सेप्टम बन जाता है। इस फूले हुए भाग को उगोनियम कहते हैं। इसमें प्रारंभ में प्रोटोप्लाज्म, वैक्यूल्स, न्यूक्लियाई सामान्य रूप से फैले रहते हैं, परंतु जब उगोनियम मैच्योर हो जाता है तो इसका प्रोटोप्लाज्म जो होता है वो पेरीप्लाज्म व ऊप्लाज्म कहलाता है। पेरीप्लाज्म में कई सारे न्यूक्लियस पाए जाते हैं, वैक्यूल्स भी पाए जाते हैं तथा इस भाग का जो प्रोटोप्लाज्म होता है वो पतला होता है। बीच का ओप्लाज्म जो भाग होता है वह पेरीप्लाज्म से घिरा रहता है, सराउंडेड होता है तथा इसके मध्य एक फीमेल न्यूक्लियस होता है और एग होता है। इसका जो प्रोटोप्लाज्म होता है वो गाढ़ा होता है। तो ये हमने उगोनिया के स्ट्रक्चर को डिस्कस किया। अब हम डिस्कस करते हैं एंथ्रीडिया के बारे में। हेडिंग डाल लीजिए एंथ्रीडिया। एंथ्रीडिया जो होता है वो इलोंगेटेड होता है, club shaped multi nucleate structure होता है जो कि प्राय मेल हाइफी के सिरे पर उगोनियम के पास डेवलप होती है। इसमें फंगल हाइपी से यह अलग हो जाता है और इस फूले हुए भाग को एंथ्रीडियम कहते हैं। यह मल्टी न्यूक्लिएट होता है तथा उगोनियम की भित्ति से चिपका रहता है। अब हम देखेंगे फर्टिलाइजेशन कैसे होता है। मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स है वो कैसे आपस में फ्यूज करते हैं, उन्हीं के फ्यूजन को कहा जाता है फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन के समय एंथ्रीडियम से फर्टिलाइजेशन ट्यूब उत्पन्न होती है जो कि ओगोनियल वाल को तोड़ करके ओगोनियम में एंटर कर जाती है और एग तक पहुंच जाती है। एंथ्रीडियम का एक न्यूक्लियाई जो कि फीमेल न्यूक्लियस से फ्यूज हो जाता है वो डिप्लोइड ओस्पोर बनाता है, यानी कि मेल और फीमेल जो न्यूक्लियाई है जैसे ही वो आपस में मिलेंगे तो वो डिप्लोइड ओस्पोर बनाते हैं। फर्टिलाइजेशन के पश्चात ओस्पोर और जाइगोट के चारों ओर तीन परतों वाली यानी थ्री लेयर्ड वाली थिक वाल बन जाती है। ओस्पोर का न्यूक्लियस डिप्लॉइड होता है और यह बार बार इस न्यूक्लियस में डिवीजन होने से ये बत्तीस न्यूक्लियस बना लेता है। प्राय यह देखा गया है कि ओस्पोर का न्यूक्लियस एल्ब्यूगो कैंडिडा में मियोसिस डिवीजन द्वारा विभाजित नहीं होता है, परंतु इसकी कुछ अन्य जातियां जैसे कि एल्ब्यूगो बिल्टाई आदि में इसका जो डिवीजन है, पहला डिवीजन, वो मियोसिस द्वारा ही होता है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ एल्ब्यूगो।
ये है Albugo Fungi में सेक्सुअल और एसेक्सुअल का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, जो कि कई बार पाँच नंबर में आपसे पूछा जाता है। इसे हम आउटलाइन भी बोलते हैं। तो ये आप लोग एग्जाम पेपर में तब बनाएंगे जब आपसे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन के बारे में पूछा जाए। इसके बाद थ्योरेटिकली में आप लोग नोट डाउन करेंगे ओस्पोर इस बत्तीस न्यूक्लियर स्टेज, ये जो थर्टी टू न्यूक्लियर स्टेज होती है, इसमें फेवरेबल कंडीशन आने तक ये रेस्टिंग पीरियड में पड़ा रहता है, यानी विश्राम अवस्था में पड़ा रहता है। और जैसे ही जर्मिनेशन होता है, जर्मिनेशन के समय ओस्पोर की जो आउटर वाल होती है वो भ्रष्ट हो जाती है, यानी कि फट जाती है, और जो इनर वाल होती है वो वेसिकल के रूप में बाहर आ जाती है। इसमें लगभग हंड्रेड न्यूक्लियस होते हैं, जो कि बाद में बाईफ्लैजिलेट, यूनिन्यूक्लिएट, रेनफॉर्म तथा नेकेड जूस्पोर में परिवर्तित हो जाते हैं। वेसिकल के फटने पर जूस्पोर अपने फ्लैजेला की सहायता से पानी में तैरने लगते हैं तथा बाद में इसके जो सीलिया है वो डैमेज यानी नष्ट हो जाते हैं और गोलाकार हो जाते हैं। फिर उसमें होस्ट के मिलने पर जर्म ट्यूब बना करके स्टोमेटा द्वारा ये होस्ट प्लांट में एंटर कर जाते हैं और एक नया माइसीलियम बनाते हैं। तो इस प्रकार से ये नए प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं। हमने देखा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में फाइनली जो है कैसे वो नए होस्ट को इन्फेक्ट करते हैं। ये यहाँ पर डायग्राम दिखाया गया है transverse section of host leaf infected by Cystopus sowing, जिसमें आप देखेंगे यहाँ पर कोनिडिया दिखाई गई हैं। ये है स्पोरेंजिया, राइट, और इसमें ये कोनिडिया बिल्कुल क्लियरली दिखाया गया है। ये है एपिडर्मिस। एपिडर्मिस का मतलब क्या होता है? बाह्य वाल, राइट। इपी मतलब बाह्य, डर्मिस मतलब त्वचा, यानी बाह्य त्वचा। फाइनली स्टूडेंट एल्ब्यूगो में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को अब हम डायग्राम की मदद से समझते हैं। जैसे ये हमारे पास एक लीफ है और इस लीफ पर वाइट पोस्ट्यूल्स के फॉर्म में हमारे पास फंजाई है। इस फंजाई के अंदर जो माइसीलियम है देख सकते हैं, इंटरसेल्यूलर माइसीलियम है, यानी सेल्स के बीच में आपको दिखाई देगा ये होस्ट की लीफ है। इसके बाद स्टूडेंट मैंने आपको बताया था कि इन्हीं माइसीलियम के हाइफी से मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो है उत्पन्न होते हैं। तो यहाँ पर आप लोग क्लियरली देख सकते हैं डायग्राम डी में, ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स ओगोनियम और ये है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स एंथ्रीडियम, जिसमें इनका अलग अलग से न्यूक्लियस होता है। ये इसके अंदर मेल न्यूक्लियस प्रेजेंट है और इसके अंदर फीमेल न्यूक्लियस और वैक्यूल्स प्रेजेंट रहते हैं। फाइनली क्या होता है, ये दोनों आपस में एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आते हैं और इन दोनों के बीच मौजूद होता है रिसेप्टिव स्पॉट। डायग्राम एफ में आप लोग क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पर जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है उससे एक फर्टिलाइजेशन ट्यूब बन जाती है। अब ये जो फर्टिलाइजेशन ट्यूब है, अब यहाँ से इसी की मदद से मेल न्यूक्लियस जा करके फीमेल न्यूक्लियस से फ्यूजन करता है, राइट। मेल न्यूक्लियस और फीमेल न्यूक्लियस आपस में फ्यूजन करते हैं। यह है पूरा प्लाज्मा मेम्ब्रेन और ये है पेरीप्लाज्म। फ्यूजन के बाद स्टूडेंट ये जो है डिप्लॉइड जाइगोट बना लेता है, जिसे हम बोलते हैं ओस्पोर। अब ये जो ओस्पोर है इसके अंदर मियोसिस होता है तो बहुत सारे इसमें न्यूक्लियस बन जाते हैं और इन्हीं न्यूक्लियस से जूस्पोर्स बनते हैं। अब इसमें ये जो जूस्पोर्स है जैसे ही ये भ्रष्ट हो जाएगा, फट जाएगा, फेवरेबल कंडीशन आने पर ये जूस्पोर जो होते हैं इनका लिबरेशन होगा, यानी कि ये जो है फ्री हो जाएंगे और फ्री होने के बाद ये जर्मिनेट करके एक नए होस्ट पर जाएंगे और वहाँ पर एक नया माइसीलियम बनाएंगे। तो इस प्रकार से साइकिल चलती रहती है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हमने कवर किया एल्ब्यूगो में सेक्सुअल और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।